आज हम बात करेंगे स्राध्द्र पक्ष्य की स्राध्द्र पक्ष्य को पित्र पक्ष्य नि कहा जाता है आज हम बात करेंगे पित्र दोस्त केसे बनता है और क्या होता है आई यह हम सुरू करते हैं स्रावन के बाद भाद्रपद्र के महा में पुर्णिमा से लेके अमाउस्य तक का समय पित्रपक्ष कहा जाता है इन दिनों में हमारे पित्र पित्र मतलब होता है कि जो हमारे परिवार के सदस्य है और जो इस देह को छोड़के इस सरीर को छोड़के जिनका सुर्गवास हो ग इन 15 दिनों में हमारे पीत्र हमारी इस पूजन को स्युकार करने के लिए आते हैं तो आपकी जर्म पत्रिका के अंदर अगर आपके दूसरे भाव आठ्वे भाव और दस्वे भाव में सूर्य के साथ अगर केतू है तो वह पीत्र दोस्त आपको बनता है इसके लक्षन क्या ह होते हैं अगर आपके पास पत्रिका नहीं है तो इसके लिए अगर आपके बालों का बार बार जर्ना ज्यादा जर्ना हो रहा है बाला गिर रहे है आपके हड्यां बार बार टूट रही है या कम जोर हो रही है आपके आखों की रोस्नी अगर कम होती जा रही है आपको बार पित्र दोसberg के माने गया है अगर इस तरीके से लक्षन है श्राइस्ता पाई रोग्ये खाहिए पंडियाग्राइम प्रियाग्राज इलाब गया अगा इसके बाद भी आप अगर आप महां नहीं जा सकते हैं तो आपके समीप नजदिक में जो भी नदी, सरोवर, तालाब हो वहाँ पर किसी विद्वान ब्रह्मन को ले जाकर अपने पित्र दोस्ता निवारण करें पित्र पक्ष में आप कोई भी मांगलिक कारी सुरू नहीं करें किसी प्रकार का कोई अगर कोई नया मांगलिक कार्याब कर रहे हैं तो उसे करने से बचे आप उसे सुरू नहीं करें साथ ही आपको मास मतन सराब इत्यादी व्यसनों को नहीं करना चाहिए आपको साथ ही बालों को नहीं काटना चाहिए नाखुनों को नहीं काटना चाहिए किसी प्रकार के कपड़ों को नहीं काटना चाहिए किसी प्रकार से अगर कोई कट हो रहा है केची चल रही है तो उसके आप परेच करें उससे उसका उप्योग नहीं करना चाहिए यह सबी चीजें आपको नहीं करना चाहिए दीपक पांडे लोकल 18 खरगो